शालीन टीना कुछ टाइम पास कर रहे थे एज़ यूजुअल एंड मुझे तब तक शालीन के साथ मैं थोड़ा थोड़ा क्लोज हो गई थी, हम दोनों की दोस्ती एक बिल्ड हो रहा था और मुझे लग रहा था कि ये बंदा कहीं ना कहीं प्यार में है। आ, पहले के पंद्रह दिन में मैंने टीना के बारे में कभी भी कुछ भी गलत कभी नहीं बोला। उसके बावजूद वो मुझे पनौती, चलो उसको निकालते हैं, दोनों मिलके जैसे कि प्लानिंग करके निकालते हैं and all that, like lot of things, वो मैं बार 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 वो रिपीट नहीं करना चाहती। ऑडियंस को एग्जैक्टली पता है कि गंदगी फैलाने आई है ये वो। तो आंटी मैं यही कहना चाहूँगी कि आप बहुत कोल्ड थी मेरे साथ घर में, काफ़ी कोल्ड वाइब्स मिला मुझे आपसे। आ, होता होगा क्योंकि आप मम, आ, आप मम्मियाँ जब बाहर से शो देखते हैं तो कुछ चीज़ें आप लोगों को हर्ट करती है और टीना ने भी मेरे बारे में बहुत कुछ कहा है जिससे शायद मेरी मम्मी भी बहुत ज़्यादा हर्ट हुई है। अगर अंकित के जाने के बाद तू संभल के फिर से खेल सकती है तो ऑब्वियसली दोस्त तो बाहर हम हैं ही, मिलेंगे, बहुत मज़े करेंगे, तो मेरे जाने के बाद भी you can just go for the finale and get the trophy. बहुत ही बढ़िया, बहुत ही खूबसूरत। एक्चुअली फ़र्स्ट टाइम जब मैं निकल गई थी मैं काफ़ी शौक थी और मुझे बस लग रहा था कि कुछ अधूरा रह गया, कुछ अधूरा रह गया। मैं शरीर से तो बाहर थी, दिल और दिमाग वहीं पे पड़ा हुआ था। And I consider myself extremely lucky and grateful कि मुझे सेकंड अपॉर्चुनिटी मिला और uh, मैं वहाँ पे वापस जा पाई और uh, जितना हो सके कम समय में लोगों को एंटरटेन करने की कोशिश की। And I think my energy was better than first time, so that's why I feel very happy that I got a second chance. Honestly ये ऐसा गेम है कि जहाँ पे आपको फिनिश लाइन तक ही पहुँचने की ख्वाहिश होती है या चाह, नॉट ख्वाहिश, चाह होती है हर contestant के अंदर। It's just that you have to accept कि फिनिश लाइन यहाँ था और आप एकदम फिनिश लाइन के काफ़ी नज़दीक जाके आप निकल आए हो। So it's all about acceptance कि आपको कहीं ना कहीं एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि uh, आप फिनिश लाइन तक नहीं पहुंच पाए। But as a contestant I definitely wanted to reach till the finish line which is the finale. Uh, और थोड़ा सा थोड़ा सा तो दुख होगा ही। फिनाले में the top five what I see is Priyanka, Shiv, Sajid ji, Stan और अर्चना। स्टैन इसीलिए मैं बोल रही हूँ because of his fan base, Stan slash Archana. Archana को मैं देखती हूँ क्योंकि वो इरिटेटिंग होते होने के बावजूद भी उसके अंदर कैपेबिलिटी है कि वो कोई भी फाइट को अकेले पुल करे। सही करे गलत करे अलग बात है, but still she can pull a fight. और uh, और कौन और कौन शालीन। मैं यही कहना चाहूँगी कि मैं निकल आई हूँ। I hope you win the trophy and come back. My whole support is with you. और uh, मैं निकल गई हूँ, मुझे पता है तू मिस कर रही है मुझे, क्योंकि निकलने से पहले वो बार बार हग कर रही थी और कह रही थी कि I am missing you.
तो but you have gone a long way. अगर अंकित के जाने के बाद तू संभल के फिर से खेल सकती है तो ऑब्वियसली दोस्त तो बाहर हम हैं ही, मिलेंगे, बहुत मज़े करेंगे। तो मेरे जाने के बाद भी you can just go for the finale and get the trophy. Too good. Actually Michael जब आया ना तो वहाँ से मुझे लगा वो जो कंटेंट वाला फीलिंग होती है, वहाँ से मैं बहुत कंटेंट फील करने लग गई कि अब अगर मैं इस हफ्ते निकल भी जाऊँ तो इतना बुरा नहीं लगेगा, क्योंकि आ, किसी फैमिली मेम्बर का आना हुआ है Bigg Boss house में फॉर 15 मिनट्स और 30 मिनट्स, बट इस बार बिग बॉस इतना जेनरस थे कि उन्होंने एक दिन अपने फैमिली मेम्बर को रहने दिया जहाँ पे आप पिछले डेढ़ दो महीने से रह रहे हो, एटलीस्ट मैं, बाकी लोग तो तीन महीने से रह रहे थे, कि वहाँ पे आपके फैमिली मेम्बर आके आपके साथ टाइम गुजारे, वो सारे जगह पे बैठे घर में, वो सारी चीज़ें जो मैंने किया है मैंने उसको दिखाया, अपना किचन दिखाया, I cooked chicken for him inside the house, अपने सारे रूम्स दिखाया। So it was such a fulfilling experience और फुलफिलिंग फीलिंग था कि मुझे लगा कि इस हफ्ते मैं अगर निकल भी गई तो भी thank you Bigg Boss. Like again ये लड़का लड़की वाला वो concept I don't understand. What I feel, definitely I support women, I empower women, I love women, but I love human beings at the at the end. मैं ह्यूमैनिटी uh, पसंद ज़्यादा करती हूँ। और uh, बात यह है कि ये कॉन्टेक्स्ट पे बोला गया था, सौंदर्य के साथ ये मेरा डिस्कशन था, शालीन टीना कुछ टाइम पास कर रहे थे एज यूजुअल, एंड मुझे तब तक शालीन के साथ मैं थोड़ा थोड़ा क्लोज हो गई थी, हम दोनों की दोस्ती एक बिल्ड हो रहा था और मुझे लग रहा था कि ये बंदा कहीं ना कहीं प्यार में है एंड uh, उसको कहीं ना कहीं वो झुला रही है, या what Salman sir said in the last weekend के वार में कि she is playing with you Shalin, understand that. तो uh, उस कॉन्टेक्स्ट पे I was telling Soundarya कि हाँ मैं उसको बहुत अच्छे से जानती हूँ और बहुत सालों से जानती हूँ, and I believe it for a fact that karma comes back to you and hits very hard, कि what goes around comes around, it's like a cycle. तो उस कॉन्टेक्स्ट पे मैंने ये चीज़ बोला था। uh, शायद बॉर्डर लाइन था, शायद वो बोलने की ज़रूरत नहीं थी, शायद मैं नहीं भी बोलती तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बट uh, उस टाइम पे I think हम मेरे और टीना के बीच में uh, काफ़ी ज़्यादा ख़राब भावनाएं थी एक दूसरे के प्रति, उसके तरफ से भी मेरे तरफ से भी, uh, क्योंकि चीज़ें उसने भी शो में जो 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 चीज़ें बोली है मेरे बारे में, uh, वो चीज़ें मैं जब बाहर आई थी मैंने मैं देखी थी, and it has also affected and hurt me a lot, because पहले के पंद्रह दिन में मैंने टीना के बारे में कभी भी कुछ भी गलत कभी नहीं बोला, उसके बावजूद वो मुझे पनौती, चलो उसको निकालते हैं दोनों मिलके, जैसे कि प्लानिंग करके निकालते हैं and all that, like lot of things, वो मैं बार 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 वो रिपीट नहीं करना चाहती, ऑडियंस को एग्जैक्टली पता है कि गंदगी फैलाने आई है ये वो। So there was a lot of negative feeling towards each other.
और जब आपके आपके अंदर किसी के प्रति नेगेटिव फीलिंग आता है या गुस्सा आता है तो उस टाइम पे आप शायद चीज़ें बोल जाते हो जिसकी ज़रूरत नहीं होती है, वो हम अपने घर वालों को भी बोल जाते हैं। uh, तो it was maybe a conversation, casual conversation like that, but इसमें I don't think I have hurt women empowerment anywhere, क्योंकि जो सच है वो सच है, जो झूठ है वो झूठ है। uh, हम सच्चाई को ना बदल सकते हैं और ना uh, और मुझे पता है कि क्या मैं बोलती हूँ, कब मैं बोलती हूँ, और मेरा दिल जानता है क्या सच है। बिल्कुल भी नहीं, एब्सोल्युटली not that, क्योंकि तो uh, मैं कॉन्स्टेंटली कोशिश करती कि कहीं ना कहीं उसके साथ फाइट पिक करना, और अगर मुझे शो में रहना है ये सोच के अगर मैं करूँगी तो मैं टीना के सामने जाके बोलूँगी, या ये कोई मतलब नॉर्मल एक बात थी सौंदर्य के साथ जो मुझे पता भी नहीं था वेदर टेलीकास्ट में दिखाया जाएगा या नहीं दिखाया जाएगा, क्योंकि आप 24 घंटे में लाखों करोड़ों बातें करते हो, आप इतना सोच के हमेशा बातें नहीं कर सकते हो कि हाँ मुझे शो में रहना है इसलिए मैं हमेशा 24 घंटे ऐसे ही बात करूंगी। It is not possible. Viewers को बाहर से देख के बहुत कुछ लगता है क्योंकि वो लोग घर के अंदर नहीं है, घर के अंदर हम हैं। तो it was a normal conversation with Soundarya जो शायद टेलीकास्ट uh, में दिखा होगा, बट uh, इसके साथ कुछ uh, संपर्क ही नहीं था कि शो में रहना है इस वजह से। मुझे शो में रहने के लिए टीना दत्ता की तो ज़रूरत कभी ही नहीं है, क्योंकि मैं शो में जाने से पहले मैंने पढ़े हैं उनके बारे में कमेंट्स, कितना ज़्यादा नेगेटिव कमेंट्स आ रहा था from fans and viewers about Tina Datta, तो उसके साथ उसके सहारे की तो ज़रूरत कभी नहीं है। इनफैक्ट किसी की भी सहारे की ज़रूरत नहीं है। वहाँ पे हर एक contestant अगर खेले तो इंडिविजुअली खेले। Uh, बिल्कुल, अगर आंटी uh, को यही चाहिए तो बिल्कुल, बट आंटी मैं यही कहना चाहूँगी कि uh, आप बहुत कोल्ड थी मेरे साथ घर में, काफ़ी कोल्ड वाइब्स मिला मुझे आपसे। uh, होता होगा क्योंकि आप मम, आ, आप मम्मियाँ जब बाहर से शो देखते हैं तो कुछ चीज़ें आप लोगों को हर्ट करती है, बट मैं यही कहना चाहती हूँ कि आपके साथ मेरा जो रिश्ता है, पिछले तीन साल से मेरी भी टीना के साथ बात नहीं होती है, और टीना ने भी मेरे बारे में कई सारी ऐसी चीज़ें कही है जो बिल्कुल ही आ, कोई ज़रूरत ही नहीं है या it's absolutely false. तो ये सारी चीज़ों को अगर आप साइड में रखें आ, तो हमारे रिलेशनशिप में actually it is absolutely absolutely the same. आपके और मेरा मेरा रिश्ता बिल्कुल सेम है जैसे था। I respect you, I know you are my काकीमा, uh, पर आपको अगर uh, कुछ ऐसे सवाल करने हैं तो I am definitely ready for that.
बट आंटी पता है ये घर ऐसा ही है कि जहाँ पे कभी कभी किसी किसी पे इतना गुस्सा आता है कि आप ना चाहते हुए भी बहुत कुछ कह जाते हो। uh, शायद मैंने बॉर्डर लाइन क्रॉस कर दिया था, so I am sorry about that आपके फीलिंग्स को हर्ट करने के लिए। और टीना ने भी मेरे बारे में बहुत कुछ कहा है uh, जिससे शायद मेरी मम्मी भी बहुत ज़्यादा हर्ट हुई है। But the game is like that. और uh, आप लोग uh, हमारी मम्मियाँ हैं, हमें सपोर्ट करती है। I know that for a fact कि आप मुझे भी कहीं ना कहीं बेटी की तरह ही प्यार करती है। uh, इसीलिए ये डिस्कशंस की I don't think कोई ज़रूरत है। जो रह गया घर में रह गया। uh, मैं सारी वो नेगेटिव एनर्जीज़ या बैड एनर्जीज़ जो होता है आसपास के contestants के साथ मैं वहीं पे छोड़ के आई हूँ। बट हाँ, अगर आपको नाम चाहिए या मेरे से कोई भी सवाल करना है, I am ready for that. Bigg Boss के बाद मैं Priyanka, uh, शिव, एमसी का एक शो में मैं ज़रूर जाना पसंद करूँगी, अब्दू और Sajid ji. I would say Archana, क्योंकि uh, अर्चना बहुत एंटरटेनिंग है, पर क्या होता है ना कि आप लोग सिर्फ पूरे 24 घंटे का एक घंटे का एक एपिसोड देखते हैं जहाँ पे आप लोगों को अर्चना जितना टाइम भी दिखे स्क्रीन में एंटरटेनिंग लगती है, बट वो लड़की है अच्छी, दिल की अच्छी है, पर उसको सीमा नहीं पता है और तरीका नहीं पता है। जब भी कोई आर्ग्यूमेंट या कुछ भी शुरू होता है उसके साथ तो वो बहुत सीमा क्रॉस करके कहीं और ही पहुंच जाता है, और जो घर वाले उसके साथ रह रहे हैं वो चौबीसों घंटे रह रहे हैं। So there is a lot of difference उसको झेलना, उसके साथ रह के और उसको देख के एंजॉय करना। तो एज अ व्यूअर मैं भी बहुत एंजॉय करती हूँ उसको देख के, बट रहने के लिए थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाती है, इसीलिए सिर्फ मैं बोलूँगी कि वो गंदा खेल रही है। Hi everyone, thank you, thank you so much for sending me so much love, support. Please showering love on me like this, and I love you all. जाने अनजाने में अगर किसी का भी मैंने दिल दुखाया है, I am very sorry for that, and please loving me and please keep loving me.